और आप देखो फिर से 4510 की प्रॉफिट में चल रहे हैं। एक दिन से और आगे हम बढ़ते हैं और आप देखो ग्यारह हज़ार पाँच सौ सत्तावन की प्रॉफिट चल रही है। आज मैं बात करने वाला हूँ एक नई प्रीमियम मंथली इनकम स्ट्रैटेजी के बारे में, जिसने कि पिछले दो महीनों में 18,000 पर लॉट की प्रॉफिट दी हुई है। और ये आपको देखने से तो स्ट्रेडल लग रही है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ये स्ट्रेडल नहीं है। स्ट्रेडल एक ऐसी स्ट्रैटेजी है जो सबको क्रिएट करनी आती है, फिर भी लोग क्रिएट नहीं करते क्योंकि यहाँ पे अनलिमिटेड लॉस का उनका खतरा रहता है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक ऐसा एडजस्टमेंट बताने वाला हूँ जिससे कि आप एडजस्टमेंट करते जाओगे ना तो आपको यहाँ पे लॉस होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे, ना के बराबर होंगे। बस आपको यहाँ पे कैपिटल की रिक्वायरमेंट लगेगी। तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से एंड तक देखिएगा ताकि आपसे कुछ भी मिस ना हो सके। Hello everyone and welcome back to your own channel Deep Asset. I hope you are doing well and learning something from our content. लेकिन इसके पहले कि मैं इस वीडियो की शुरुआत करूं, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही शानदार वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस स्ट्रैटेजी के बैक टेस्टिंग के बारे में कि इस स्ट्रैटेजी ने सितंबर में और अक्टूबर में कैसा परफॉर्म किया हुआ था। सितंबर 23 में आपको 3200 पर लॉट की प्रॉफिट हुई थी, जो कि बहुत ही मिनिमम थी। यहाँ पे आपको एडजस्टमेंट करनी पड़ी थी। और अक्टूबर 23 में इसने आपको दी हुई है 15,000 पर लॉट की प्रॉफिट। टोटल प्रॉफिट्स होती है सिर्फ दो महीने में आपको 18,000 पर लॉट की। चलिए तो हम चलते हैं स्ट्रैटेजी की तरफ और देखते हैं कैसे आपको इस स्ट्रैटेजी को क्रिएट करनी है। अच्छा, काफ़ी दिनों से वीडियोस नहीं आ रही थी तो काफ़ी लोग मेल करके पूछ रहे थे कि सर आप कैसे हो, वीडियोज़ नहीं आ रही है। तो इसके पीछे का रीजंस मैंने आपको बताया था कि कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट चल रहे हैं मेरे। हुआ ये था कि मैं मैं उसी मेरी एक एक्सीडेंट हो गई थी छोटी सी, जहाँ पे मेरी जो घुटने हैं ना उसके अंदर का एक लिगामेंट्स होता है ए सी एल करके, वो ब्रेक हो गया था और उसकी मेरी रिसेंट सर्जरी हुई है। अभी मैं उसको रिकवरी फेज़ में हूँ, लेकिन इतने मेरे को मेल आए आपकी तरफ से कि मैं आपको रोक नहीं सका, मैं अपने आप को इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए, स्ट्रैटेजी शेयर करने के लिए। तो इस वजह से कि दो महीने से वीडियो नहीं आ रही है, मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी एक प्रीमियम स्ट्रैटेजी आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए, मैं आप लोगों के लिए वीडियोस लाते रहूँगा। कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए एवरी वीक एक वीडियोस लाने के लिए। तो चलिए आते हैं आज की स्ट्रैटेजी की तरफ, जिसका नाम मैंने रखा है premium monthly Nifty option strategy. और इसे आप एक इनकम भी जनरेट कर सकते हो। इसको आपको कहाँ पे आपको एग्जीक्यूट करनी है, निफ्टी में ट्रेड करनी है, तो बैंक निफ्टी के लिए नहीं है। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा सारी बात को। निफ्टी में आपको ट्रेड करना है। आपका व्यू क्या होना चाहिए, अगर आपका मंथ का व्यू है, ये मंथली स्ट्रैटेजी होने वाली है कि साइडवेज रहने वाली है मार्केट, जनरली साइडवेज ही हम लोग व्यूज़ लेके चलते हैं, तो आप इस स्ट्रेटजी को कर सकते हो। बाय the way, अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती है या कोई कहीं पे वार हो जाता है और आपको लगता है कि मार्केट पूरी तरीके से बेरिश बुलिश होगी, तो आप नहीं करना। यहाँ पे ट्रेड की जो टाइमिंग होगी वो क्या होगी, वो होगी आपकी first Monday after expiry at the rate of nine forty five A M, जो हमारी मंथली टाइमिंग होती है मंथली स्ट्रैटेजी की, वही टाइमिंग यहाँ पे होने वाली है। अच्छा, इस स्ट्रेटजी में आपको तब तक लॉस नहीं होगा जब तक कि आपके अकाउंट में पैसे रहेंगे। मतलब इसमें आपको अगर हाई रिस्क है, थोड़ी सी आपको पैसे रखने होंगे। अगर आपके पास फंड नहीं है तो आप इस स्ट्रेटजी को नहीं करना। जैसे कि आपको स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट करने में सिर्फ 1.25 लाख लगेगा, इसी के आसपास में स्ट्रैटेजी हो जाएगी। बट पूरे मंथ में कितने एडजस्टमेंट करने हैं ये मुझे भी नहीं पता, ये आपको भी नहीं पता है। क्योंकि जनरली क्या होता है ना कि जब आप स्ट्रेडल क्रिएट करते हो तो कभी कभी मार्केट पूरी साइडवेज हो जाएगी तो आपको एडजस्टमेंट की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। कभी कभी क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग होगी, बुलिश होगी, बेरिश होगी काफ़ी ज़्यादा, वहाँ पर आपको क्या करना होगा, वहाँ पर एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो एवरी एडजस्टमेंट आपको क्या होगा, 1.25 लाख की और ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है ना। तो मान लीजिए किसी मंथ में दो एडजस्टमेंट पड़ी तो आपको ढाई लाख कैपिटल होगी, तीन चार एडजस्टमेंट पड़ गई तो और ज़्यादा आपकी रिक्वायरमेंट रहेगी। तो अगर आपके पास कैपिटल नहीं है तो आप इस स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट नहीं कीजिएगा। सपोज कीजिए कि आपके पास सिर्फ 1.25 लाख है, ठीक है, 1.5 लाख है, और आपने क्या किया, स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट कर दिया। अब जब आपका मान लीजिए आपको लॉस हो रहा है पाँच हज़ार दस हज़ार की, अब आपको एडजस्टमेंट करनी है, आपके पास कैपिटल ही नहीं है, तो आप क्या करोगे, लॉस लेना पड़ेगा ना। तो जब तक आपके पास इसमें कैपिटल होगा तभी आप कीजिएगा, नहीं तो नहीं कीजिएगा। जैसे मेरे मैं इसके लिए कैपिटल बचा के रखता हूँ एवरी एडजस्टमेंट जो भी होती है, तो मुझे इसमें लॉस होती ही नहीं है। चलिए, चूँकि ये straddle strategy होने वाली है तो आपको पता ही होगा स्ट्रेडल कैसे कहते हैं। सिंपली अगर हम एटीएम के सी और पी को सेल कर देते हैं, कॉल और पुट को, तो उसे हम स्ट्रेडल कहते हैं, ठीक है। वही हमें इसका इसमें करना है, बट एडजस्टमेंट हम आगे देखेंगे। इसमें जो एग्जिट टाइम आपको दिख रहा है ना, वो आपको मंथली एक्सपायरी डे होगा, जो कि आप कभी भी मतलब अपने हिसाब से नौ बज के सोलह मिनट से लेकर नौ बज के पैंतालीस मिनट के बीच में या कभी भी उस दिन कर सकते हो। यहाँ पे जो स्टॉप लॉस होगा वो मैं आप पे छोड़ता हूँ, डिपेंड ऑन you, क्योंकि इसमें काफ़ी बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है। और कभी क्योंकि मैं इसमें स्टॉप लॉस लेता ही नहीं हूँ, क्योंकि मैं फंड को यूज़ करता हूँ अपने, और उसको बार बार जो रेंज होती है ना उसको मैं एक्सटेंड कर देता हूँ, तो इसमें मेरे को स्टॉप लॉस नहीं आती है। बट मैं आप पे छोड़ता हूँ कि आपको क्या टारगेट और स्टॉप लॉस रखनी है। अब हम बात कर लेते हैं टारगेट की। इसका जो फर्स्ट टारगेट हम लोग लेके चलते हैं वो पाँच हज़ार के आसपास लेके चलते हैं, या भाई फाइव परसेंट ऑफ कैपिटल रख सकते हो। जनरली मैं क्या करता हूँ कि मैं दो चार लॉट में ट्रेड करता हूँ, तो मान लीजिए मैं दो लॉट में कर रहा हूँ, तो पहले लॉट की जब प्रॉफिट फाइव थाउजेंड पहुँचती है तो मैं उसे बुक कर लेता हूँ, और फिर दूसरा लॉट को मैं रन करने देता हूँ, जितनी भी मार्केट मुझे देती है मैं उतना लेकर चुपचाप निकल जाता हूँ। तो ये जो स्टॉप लॉस और टारगेट है ये डिफाइंड नहीं है अच्छे से इस स्ट्रैटेजी में। हाँ, लेकिन आपको पास फाइव थाउजेंड मिल जाती है तो एनफ है वो आपके लिए उस मंथ में, आप वहाँ से एग्जिट कर सकते हो। स्टॉप लॉस आप खुद डिफाइन कर सकते हो। इसमें आपकी एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट पड़ेगी ही पड़ेगी, बिना एडजस्टमेंट के इसमें काम नहीं चलेगा। तो हम लोग एडजस्टमेंट क्या करने वाले हैं वो एक बार हम लोग देख लेते हैं। सपोज कीजिए कि जब आपने इस स्ट्रेडल को क्रिएट किया मंडे को, तो उस समय जो निफ्टी थी वो अठारह हज़ार चल रही है, और आपको क्या हुआ कि अप साइड में 500 रेंज मिल गया और डाउन साइड में भी आपको 500 रेंज मिल गया। तो आपका रेंज क्या निकल के आएगा, 18,500 और 17,500 के बीच में मार्केट रहेगी, तो आपको क्या होगा, आपको यहाँ पे प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगी। लेकिन by the way either up side में या डाउन साइड में रेंज ब्रेक होती है तो आपको एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो इसका क्या सिंपल सा सिनेरियो है कि मान लीजिए डाउन साइड में आपकी रेंज ब्रेक होती है, मान लीजिए मार्केट 17,500 पे चली गई, अगर यहाँ पे दो चीज़ें है, अगर सत्रह हज़ार पाँच सौ पे जाती है और आपका जो पोजीशन है वो प्रॉफिट में है, एक हज़ार के प्रॉफिट में हो, दो हज़ार के प्रॉफिट में हो, पाँच सौ के प्रॉफिट हो, क्योंकि वहाँ पे डिपेंड करता है काफ़ी सारी चीज़ों पे, थीटा डी के पे और आपके ट्रेड लिए हुए कितने दिन हो गए हैं। अगर आप प्रॉफिट में हो तो क्या करोगे, सिंपली उस प्रॉफिट को बुक करोगे और जिस पॉइंट पे आपका चल रहा होगा मार्केट एटीएम, वहाँ पे फिर से आप शॉर्ट स्ट्रेडल को क्रिएट करोगे, एटीएम सीईपी को सेल कर दोगे। अगर आपको समझ में नहीं आ रही है बातें तो आप टेंशन नहीं लीजिए, मैं आपको ऑप्स्ट्रा पे ले जाकर बहुत ही आसानी शब्दों में समझाने वाला हूँ। अब हम दूसरी पॉइंट को देखते हैं कि if the position is in loss, क्या करोगे अगर तुम्हारी जो पोजीशन है सत्रह हज़ार पाँच सौ पे आ गई, आपका जो रेंज है वो ब्रेक होने वाला है और आप पाँच हज़ार छः हज़ार लॉस में हो, तो आप क्या करोगे, तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। आपको एडजस्ट कैसे करना पड़ेगा, आपको एक नया शॉर्ट स्ट्रेडल क्रिएट करना होगा सत्रह हज़ार पे। इस केस में अगर हमने पहला क्रिएट किया था अट्ठारह हज़ार पे, जिसका रेंज निकला था अट्ठारह हज़ार पाँच सौ और सत्रह हज़ार पाँच सौ, तो अब आप क्रिएट क्या करोगे, उससे आगे जाकर मतलब सत्रह हज़ार पे आप एवरेजिंग करोगे, यहाँ पे सत्रह हज़ार पे एक नया स्ट्रेडल क्रिएट करोगे और उसकी रेंज अलग अलग होगी और फिर से आपका जो मंथ होगा वो प्रॉफिट में चला जाएगा। लेकिन ये जो एडजस्टमेंट आप करोगे इसमें एडिशनल कैपिटल लगेगी ही लगेगी। चलिए तो मैं आपको ऑप्स्ट्रा पे ले जाकर इसे अच्छे से समझा देता हूँ और दोनों मंथ का मैं आपको बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा। तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो धैर्य बनाए रखिएगा और पूरे वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा, ताकि आप इसे अच्छे से नेक्स्ट मंथ में एग्जीक्यूट कर सको। चलिए तो हम लोग आ चुके हैं ऑप्स्ट्रा के सिमुलेटर पे और यहाँ से सबसे पहले हम डेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आपका निफ्टी सिलेक्टेड है, यहाँ पे आपको कब ट्रेड करनी है वो सिलेक्ट कर लेते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अक्टूबर सितंबर का हम पहला बैक टेस्टिंग करने वाले हैं। तो यहाँ से हम सितंबर चले जाते हैं, अगस्त में देखते हैं एक्सपायरी कब थी, थर्टी को, थर्टी वन को, ठीक है। तो हम लोग फर्स्ट मंडे का वेट करेंगे। फर्स्ट मंडे आपको फोर्थ ऑफ सितंबर को हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हमने फोर्थ ऑफ सितंबर को सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद आपको क्या करनी है, यहाँ से आपको डेट इसकी भी सिलेक्ट करनी है, सितंबर की एक्सपायरी आपको लेनी है। तो आपको यहाँ पे जाना होगा और आपका यहाँ पे ट्वेंटी एट सितंबर हो जाएगा। यहाँ से भी हम लोग एक्सपायरी को चेंज करेंगे, पीएफ पहले चेंज किया था ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर, ठीक है। यहाँ से हम लोग टाइमिंग को चेंज कर लेते हैं, नाइन फोर्टी फाइव में हम लोग का ट्रेड होगा। तो सिंपल आपको क्या करनी है, नाइन फोर्टी फाइव सेलेक्ट करनी है, गेट ऑप्शन चेन पे क्लिक करनी है और आपके साथ ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगा। अब आपको मार्केट जो चल रही है उन्नीस हज़ार चार सौ अड़सठ के आसपास चल रही है, ठीक है। तो आप कोशिश करना ना कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ मतलब सौ के रेंज में लेना, उन्नीस हज़ार पाँच सौ, उन्नीस हज़ार छः सौ, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ कि मार्केट जब आपका उन्नीस हज़ार पाँच सौ या उससे के करीब आ जाए तो हम लोग इसमें ट्रेड करेंगे। पंद्रह मिनट से हम लोग आगे बढ़ जाते हैं ताकि वो एग्जैक्ट फिगर हम लोगों के पास आ पाए। दस बज गया है और ऑप्शन चेन को ओपन करते हैं, उन्नीस हज़ार चार सौ पचासी हो चुका है। अब आप यहाँ पे उन्नीस हज़ार पाँच सौ कंसिडर कर सकते हो एटीएम और सी ई पी को आप सेल कर सकते हो। तो सीधे चलते हैं उन्नीस हज़ार पाँच सौ के सी ई पी के पास में। चलिए तो देखते हैं कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ कहाँ पे है, उस हिसाब से हम लोग ट्रेड करेंगे। तो आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हो उन्नीस हज़ार पाँच सौ के एटीएम एक दो सौ तीस चल रहा है, एक सौ सड़सठ चल रहा है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। हम लोग क्या करेंगे, एक लॉट पे मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, एक लोट आपको क्या करना है, यहाँ पे उन्नीस हज़ार पाँच सौ सी को सेल करना है और उसके बाद एक लोट आपको उन्नीस हज़ार पाँच सौ पी को सेल करना है और ऐसे करके हम लोग क्या करेंगे, सिंपल जो स्ट्रेडल होती है वो क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। आपके सामने यहाँ पे देख रहे हो स्ट्रेडल आपके सामने एक यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है और आप देखो यहाँ पे जो आपका प्रॉफिट दिख रहा है मैक्स प्रॉफिट उन्नीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस और आप यहाँ पर रेंज नोट कर लो उन्नीस हज़ार एक सौ तीन और उन्नीस हज़ार आठ सौ संतानवे, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राउंड फिगर कर लेना उन्नीस हज़ार एक सौ और उन्नीस हज़ार नौ सौ इसे हम लोग कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे क्या कि जब हम लोगों ने मार्केट में ट्रेड लिया था उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे ट्रेड लिया था और इधर जो अपसाइड का जो रेंज है उन्नीस हज़ार नौ सौ वो कितने पॉइंट की दूरी पे है, चार सौ पॉइंट के आसपास की दूरी पे है, ठीक है। उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे ट्रेड लिया था, उन्नीस हज़ार नौ सौ पे निकल के आ रहा है, इधर उन्नीस हज़ार एक सौ आपका चार सौ पॉइंट की दूरी पे है, ठीक है ना, दोनों साइड में। अब हम क्या करेंगे, एक एक दिन से आगे बढ़ेंगे और देखते हैं कि क्या इसमें आपको कब एडजस्टमेंट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं और अभी भी हमारे जो रेंज में ही आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे 167 का लॉस चल रहा है। एक दिन से हम लोग फिर से आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको 752 की प्रॉफिट हो रही है। एक दिन से हम लोग फिर से आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको 835 की प्रॉफिट हो रही है। अभी भी हम लोग रेंज में हैं, ठीक है। वन डे से और आगे बढ़ते हैं और आपको यहाँ पे देख लो तीन हज़ार एक सौ तीस की प्रॉफिट लॉस हो रहा है, यहाँ पे देख लो लॉस हो रहा है, ठीक है। बट अभी तक हमारी रेंज ब्रेक नहीं हुई है। आप चाहो तो यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो क्योंकि मार्केट क्या है, एक अप साइड की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। जब भी आप एडजस्ट कब करोगे, या तो आप यहाँ पे एडजस्ट करो जब पूरी तरीके से रेंज ब्रेक हो, या फिर आप देख रहे हो कि अब आपका रेंज यहाँ पे ब्रेक होने ही वाला है और आप प्रॉपर मतलब तीन हज़ार पैंतीस सौ का लॉस दिख रहा है, तो आपको क्या हो सकता है कि अगले दिन आप, क्योंकि हम लोग एक दिन पे ही देखेंगे, तो हो सकता है कि अगले दिन आपका क्या होगा कि मार्केट यहाँ से सीधे गैप अप हो जाए, आपका क्या होगा लॉस हो जाए, बहुत बड़ा लॉस हो जाए। तो वहाँ पे एडजस्ट करोगे तो फिर आपको थोड़ा ज़्यादा मतलब ये हो सकता है, दिक्कत हो सकती है। तो आप जैसे ही ब्रेक होने के पहले क्या करना कि एडजस्ट कर देना उसे। एडजस्ट कैसे करना है, जैसे कि एवरेजिंग करनी है, ठीक है। चार सौ पॉइंट की दूरी पे थी, अभी जो मार्केट है कहाँ पे चल रही है, गेट ऑप्शन चेन पे एक बार क्लिक करते हैं और अभी जो मार्केट है आपकी वो चल रही है उन्नीस हज़ार सात सौ पचहत्तर पे, ठीक है। और हमारा जो रेंज है यहाँ पे उन्नीस हज़ार आठ सौ संतानवे है, उन्नीस हज़ार नौ सौ के आसपास है। हम क्या करेंगे, अगर हम 300 पॉइंट दूर, मतलब ऐसा लेना है आपको 400 पॉइंट की डिस्टेंस है, और ये कहाँ पे मार्केट जा रही है, हमारी मार्केट जा रही है हमारी कॉल साइड में, ठीक है। देख रहे हो ना मार्केट क्या हो गई है यहाँ पे, आप अच्छे से समझना, बुलिश हो गई है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर हम उन्नीस हज़ार आठ चार सौ पॉइंट और एक्स्ट्रा ऐड करके अगर हम पी सी को सेल कर देते हैं एक और, तो आपका काम हो जाएगा। तो उन्नीस हज़ार नौ सौ में अगर आप चार सौ ऐड करते हो तो आप कौन सा सेल करोगे यहाँ पे, मैं आपको वो आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आप उन्नीस हज़ार नौ सौ में चार सौ पॉइंट ऐड करते हो ना तो वो बीस हज़ार तीन सौ होता है। तो बीस हज़ार तीन सौ के अगर हम पी सी को सेल कर दें तो क्या होगा, आपका एवरेजिंग अच्छे से हो जाएगी और आपका रेंज ही बढ़ जाएगा। तो देखिए अब कैसे यहाँ पर मैजिक होता है, हम गेट ऑप्शन पे चेन पे जाएंगे, इस वक्त हम किसी को भी क्लोज नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि आपका पोजीशन लॉस में है और बीस हज़ार तीन सौ के पी सी को हम लोग सेल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम आते हैं, बीस हज़ार तीन सौ पी सी यहाँ पे चल रही है। आपको सिंपल क्या करनी है, एक लॉट यहाँ पे सेल करनी है इसे, और फिर आपको क्या करनी है, एक लॉट यहाँ पे सेल करनी है इसे, ठीक है। कभी कभी का जो यहाँ पे मार्जिन होगा वो बढ़ सकती है, क्योंकि हम एक तरफ इन द मनी में भी जा रहे हैं। अब आप देखना आपका ग्राफ कैसे चेंज होगा। अब आप देखो मैं इसे रिसेट जूम कर देता हूँ और अब आप जो पोजीशन हमारी जो अ, अ, अभी आपके रेंज के बाहर दिख रही थी वो आप देखो कैसे यहाँ पे स्ट्रेडल आप स्ट्रेंगल में चेंज हो चुका है। अब हम एक दिन से आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि मार्केट कैसे रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। अब आपकी जो न्यू रेंज है वो आप देख लो उन्नीस हज़ार चार सौ छियालीस से लेकर बीस हज़ार तीन सौ चौवन हो सक हो चुकी है, ठीक है। अगर आप मिडिल में ला, लाना चाहते हो तो आप क्या करना, ऐसे आप ऑप्शन पे ट्राई भी कर सकते हो, हंड्रेड पॉइंट कम का भी आप शेयर कर सकते हो। जैसे कि मैंने बीस हज़ार तीन सौ का किया, अगर बीस हज़ार दो सौ का करता ना तो ये मिडिल में आ जाती, ठीक है। तो आप ऐसे एडजस्टमेंट में आपको सिखा रहा हूँ। अब हम क्या करेंगे, एक एक दिन से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एक दिन से हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या चल रही है। और हमारी जो लॉस चल रही है वो तीन हज़ार तीन सौ पाँच चल रही है, अभी भी कोई इशू नहीं है। और इसलिए मैं आपको यहाँ पे डिफाइंड लॉस नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आपको तीन हज़ार का लॉस होगा आप लॉस बुक करके चले जाओगे, तो इसे हम मैनेज करके प्रॉफिट में लाएंगे, ठीक है। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न या दिक्कत आ रही है तो कमेंट सेक्शन ओपन है, आप वहाँ पे पूछ सकते हो। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कि जो हमारा लॉस है वो बढ़ रहा है, चार हज़ार नौ सौ पैंसठ हो चुका है। हमें पता है कि हम लोग रेंज में हैं तो एट द एंड में हम प्रॉफिट में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और थर्टीन सितंबर हमारा जो लॉस है वो चार हज़ार आठ सौ पाँच हो चुका है। हम लोग एक दिन से और आगे बढ़ते हैं और अभी भी हम लोग क्या है रेंज में ही है। हमारा जो लॉस है वो आठ हज़ार हो चुका है। तो ये हाई रिस्क आपकी स्ट्रैटेजी है, कहीं ना कहीं पे आपको फंड एक्स्ट्रा लगानी होगी इसको मैनेज करने के लिए। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं क्या जो हमारा लॉस है वो कम हो चुका है पाँच हज़ार नौ सौ पचासी। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कि जो हमारा लॉस है वो पाँच हज़ार चार सौ सतहत्तर हो चुका है। अभी भी हम लोग रेंज में हैं। अगला एडजस्टमेंट हम तब करेंगे जब ये इस लाइन को क्रॉस करेगा। और यहाँ पर क्या होने वाला है कि ये हाई रिस्क है, जाहिर सी बात है फंड ज़्यादा लग रही है, लेकिन ये आपको रिटर्न बनाकर देगी, आप मुझे पे ट्रस्ट कर सकते हो। चलिए हम लोग चलिए हम लोग फिर से एक दिन से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या होता है। एक दिन से हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमारा जो यहाँ पे प्रॉफिट में आ चुके हैं, देखा कैसे 922 की, क्यों? क्योंकि अब हमारा यहाँ पे थीटा डी के भी हो रहा है, 20 सितंबर के आसपास में है। और मैं आपको बताता हूँ सितंबर जो मंथ था ना वो वो बहुत ज़्यादा मतलब वोलेटाइल था और इस वजह से जो भी स्ट्रैटेजी थी, जो बैटमैन भी थी, अगर आपने उसमें एडजस्ट नहीं किया होगा तो आपको लॉस ही हुआ होगा। एडजस्टमेंट अगर आपने सीख लिया होगा मेरे वीडियो से तो आपको प्रॉफिट हुई होगी। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या जो हमारी प्रॉफिट है वो दो हज़ार तीन सौ बाईस की हो रही है, ठीक है। अब आपको एक दिन से और आगे मैं बढ़ाता हूँ, दिखाता हूँ। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर हमारी प्रॉफिट घट चुकी है, तेरह सौ पचास हो चुकी है। एक दिन से हम और आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर और हमारी जो प्रॉफिट है दो हज़ार नौ सौ सत्ताईस हो चुकी है, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ तीन हज़ार उसके करीब है। एक दिन से मैं आपको और बढ़ाता हूँ और यहाँ पर देखो ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर और आपकी जो प्रॉफिट है वो तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ की हो चुकी है। मैं वहाँ पर क्यों आपको बत्तीस सौ शो कर रहा था, क्योंकि मैं वहाँ पर बत्तीस सौ ही ले पाया था, ठीक है। एक दिन से मैं आपको और आगे बढ़ाता हूँ ट्वेंटी सेवन ऑफ सितंबर और जो आपकी प्रॉफिट है वो छब्बीस सौ पच्चीस हो चुकी है। अगले भी दिन आपकी एक्सपायरी होगी और आपको प्रॉफिट बुक करनी है वहाँ पे। तो एक दिन से हम और आगे बढ़ते हैं और आपकी जो प्रॉफिट है वो आप देख लो यहाँ पे ट्वेंटी एट ऑफ सितंबर चार हज़ार सात सौ दो यहाँ पे आपको प्रॉफिट होती हुई नज़र आ रही है। हालांकि मैंने जब ये स्ट्रैटेजी करी थी तो मैंने थर्टी टू हंड्रेड के आसपास में जब सेकेंड डे था ट्वेंटी सिक्स मैं निकल गया था, तो मैं अपना पी एन एल शो कर रहा था। यहाँ पे बैक टेस्टिंग में अगर आप ट्वेंटी एट तक वेट करते, जैसे किसी ने मैं आपको नहीं बताया कि कितना आपको लेना है और यहाँ पे निकलते, तो चार हज़ार सात सौ दो रुपये की प्रॉफिट आपको सितंबर के मंथ में इस स्ट्रैटेजी से हुई थी जो अभी सामने है। अब मैं आपको अक्टूबर का दिखाने वाला हूँ जिसमें आपको पंद्रह हज़ार के आसपास प्रॉफिट हुई है, कमाल की प्रॉफिट हुई है। चलिए हम उसे देखते हैं एक बार। चलिए तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने सब कुछ पहले से सेट कर लिया था कि कुछ टाइम बच सकते हैं हम लोग का। निफ्टी ले चुके हैं, दो आपका अक्टूबर का क्या था, दो अक्टूबर को शायद आपका गांधी जयंती की छुट्टी थी ना, हम इसे तीन कर लेते हैं। वेट वेट वेट, हम इसे ना तीन कर लेते हैं ताकि ये अच्छे से हो जाए, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग तीन अक्टूबर कर लेते हैं और आपका वो सेलेक्ट हो जाएगा, बाकी सब ठीक है। यहाँ पे तीन अक्टूबर हो चुका है, नाइन फोर्टी फाइव कर लेते हैं और आप देख सकते हो जो हमारा स्पॉट प्राइस है वो चल रहा है आपका उन्नीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस, ठीक है। तो आप यहाँ पे उन्नीस हज़ार पाँच सौ के A T M C P को कंसिडर कर सकते हो। अच्छा, मुझे काफ़ी ऐसे मेल्स आए हुए हैं कि सर आपसे मुझे पर्सनली सीखना है कि आप कैसे ट्रेड करते हो। तो पहले तो सेबी के अनुसार मैं आपको टिप्स नहीं दे सकता, तो ये मेल करना आप लोग बंद कर दीजिए। रही बात सीखने की, क्योंकि मैं ये नहीं चला सकता ना कि यहाँ पे कॉल करो या मेरे मैं मेरी स्ट्रैटेजी ऐसे सिखाना आसान है, ऐसे सेबी अलाउ करती है आपको पढ़ाना सिखाना, बट आपको टिप्स देना या फिर मेरे साथ स्ट्रैटेजी करना लाइव, वो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, ठीक है ना। तो मैं अगर आप सीखने की बात कर रहे हो तो मैं आप लोगों के लिए जो भी इंटरेस्टेड है तो मैं पेड यहाँ पे कुछ कर सकता हूँ, मेंटरशिप टाइप, कि मैं आपको कुछ लोगों को सिखा पाऊँगी। कुछ लोग काफ़ी ज़्यादा मेल कर रहे हैं और मुझे भी आपको सिखाने में खुशी होगी। तो एक बार आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कितने लोग इंटरेस्टेड है। तो मैं आप मैं जो दस स्ट्रैटेजी मेरे पास ऐसे हैं जो कि प्रीमियम है, जो कि मैंने अभी तक यूट्यूब पर शेयर नहीं की हुई है, तो उसे मैं डिप्लॉय करता हूँ और कुछ अच्छा खासा रिटर्न थोड़ा बहुत जनरेट कर लेता हूँ। तो अगर आप मुझसे सीखने में इंटरेस्टेड हो, अगर आपको लग रहा है कि मेरे नॉलेज से आपको गेन हो सकती है, तो क्यों नहीं इसको शुरू किया जाए, तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर विचार करूँगा। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, गेट ऑप्शन चेन पे क्लिक कर लेता हूँ। उन्नीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस स्पॉट प्राइस है, तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ सी पी को हम लोग सेम सेल करेंगे, ठीक है। इसमें कहीं भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, ठीक है। उन्नीस हज़ार पाँच सौ के यहाँ पे एक लॉट आपको क्या करोगे, सेल करोगे, और यहाँ पे फिर आपका पी में भी जाकर सेम काम करना है आपको उन्नीस हज़ार पाँच सौ, और आपका जो स्ट्रेडल होगा वो बन के तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे आपकी जो स्ट्रेडल वो बन के तैयार हो चुकी है। स्ट्रेडल बनाना आसान है, एडजस्टमेंट करना थोड़ा मुश्किल है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक एक दिन से आगे बढ़ेंगे और इसमें देखेंगे कि हमें कितनी प्रॉफिट हुई है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग एक दिन से आगे बढ़ रहे हैं और आपका जो प्रॉफिट है पहले दिन ही तेरह सौ तीस रुपये की हो चुकी है, ठीक है। दूसरे दिन हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमारी जो प्रॉफिट है तीन हज़ार के आसपास चलती हुई नज़र आ रही है। इसके बाद चार हज़ार की प्रॉफिट चलती हुई नज़र आ रही है। एक दिन से हम और आगे बढ़ते हैं और हमारी जो प्रॉफिट है वो पैंतालीस सौ के आसपास चलती हुई नज़र आ रही है। एक दिन से हम और आगे बढ़ते हैं, अड़तालीस सौ की प्रॉफिट हमारे पास चलती हुई नज़र आ रही है। अब मैं इसीलिए आपको टारगेट नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आपका पहला टारगेट पाँच हज़ार के आसपास है, वो आपका पहुँच ही जाएगा, तो आप लोग बुक करके निकल सकते हो या फिर आप होल्ड भी कर सकते हो, क्योंकि आपका भी मार्केट जो है ना अभी बीच में ही चल रहा है, तो आपको अभी डरने की ज़रूरत नहीं है। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखो सीधे हम लोग लॉस में आ चुके हैं एक सौ दस रुपये की, ठीक है। सीधे हम लोग कहाँ पे हुए, या तो आपका टारगेट मिल चुका था पाँच हज़ार के आसपास का, आप निकल सकते थे। यहाँ पे एक सौ दस के पास है, क्या आप इसको एडजस्ट करना चाहोगे या नहीं चाहोगे? तो देखो मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें एक वीडियोस में बताई भी नहीं जा सकती क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी बातें जो होती है वो याद भी नहीं रहती है। मेंटरशिप में क्या होगा, मैं आपका क्वेश्चन जो भी होंगे उसे मैं सॉल्व करूँगा। अब यहाँ पे मैं आपको टिप्स देता हूँ कि यहाँ पे आपको एडजस्ट करना है या नहीं करना है। क्यों? क्योंकि आपको ये देखना है कि क्या जो हमारा रेंज निकल के आ रहा है उन्नीस हज़ार नौ सौ अड़सठ, वहाँ पे क्या कोई रेसिस्टेंस है क्या, ग्राफ पे जाकर आपको देखना है, थोड़ी सी टेक्निकल एनालिसिस को यूज़ करनी है। अगर वो रेसिस्टेंस है तो जाहिर सी बात है वो ब्रेक नहीं होगी, तो आपको एडजस्टमेंट नहीं करना है। अगर मान लीजिए यहीं पे रेसिस्टेंस वो ब्रेक हो चुका है तो जाहिर सी बात है कि अगले दिन वो गैप अप होगी, तो थोड़ा सा आपको अपना एक्सपीरियंस यूज़ करना होगा, या तो आप फिर एडजस्ट कर लो जैसे स्ट्रैटेजी है। तो जैसे जैसे आप इस स्ट्रैटेजी को डिप्लॉय करोगे ना, अपना कॉमन सेंस यूज करोगे, वैसे वैसे आपको प्रॉफिट मिलेगी। जैसे कि मैंने यहाँ पे एडजस्ट नहीं करा था, ठीक है। अब मैं आपको एक दिन से आगे बढ़ा के दिखाता हूँ। तो हम लोग एक दिन से आगे बढ़ते हैं और आप देखो क्या हमारे हम फिर से पॉजिटिव में आ चुके हैं नौ सौ बीस रुपये की प्रॉफिट में। तो क्या कहती है कि अगर आपको एडजस्ट करना है, आप प्रॉफिट में हो तो इस लेग को क्लोज करो पूरे को, और आप क्या करोगे फिर से आप उन्नीस हज़ार आठ सौ तेरह है तो उन्नीस हज़ार आठ सौ के पी सी को क्रिएट कर दोगे। अगर आप लॉस में हो तो फिर मैं आपको बता ही चुका हूँ, बट मैंने यहाँ पे कोई एडजस्टमेंट नहीं करी क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पे आगे जो है ना स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है वो क्रॉस नहीं करेगा। मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा था तो उसकी जो मेरी प्रॉफिट भी होगी वो भी आएगी। जैसा आप रिस्क लोगे वैसे ही आपको रिवार्ड भी मिलेगी, ठीक है ना। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं, बट मैं आपको सजेस्ट नहीं करता हूँ। अगर आपको पाँच हज़ार में मिल जाती है तो लेकर निकल जाना, जैसे कि वो लोग पहले भी हम लोग मिल चुकी है। फिर से हम लोग चार हज़ार नौ सौ संतानवे के प्रॉफिट में आ चुके हैं, ठीक है। अब अगर ये लाइन पलट के मिडिल के पास आती है तो आपको मैक्स प्रॉफिट होने वाला है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का, ये आप याद रखना, ठीक है। तो एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन अक्टूबर, और हमारी जो प्रॉफिट है वो देखो छः हज़ार तीन सौ तीस के आसपास चल रही है। अभी तक कोई एडजस्टमेंट नहीं किया मैंने। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और आपकी जो प्रॉफिट है वो घट चुकी है, तीन हज़ार एक सौ बहत्तर पे आ चुकी है। देख रहे हो आपका पाँच हज़ार, इसलिए मैं बोला था कि पाँच हज़ार में आप लोग बुक कर सकते थे। बट अगर आप खेलना चाहते हो, सीखना चाहते हो तो आपको करना होगा ना ट्राई। फिर एक दिन से और आगे बढ़ते हैं और आप देखो फिर से चार हज़ार पाँच सौ दस की प्रॉफिट में चल रहे हैं। एक दिन से और आगे हम बढ़ते हैं और आप देखो ग्यारह हज़ार पाँच सौ की प्रॉफिट चल रही है। जैसे ही मिडिल में आपको आएगा आपको मैक्स प्रॉफिट होगी। इसलिए मैं क्या करता हूँ, एक लॉट को मैं क्या करता हूँ बुक कर लेता हूँ पाँच हज़ार रुपये और दूसरे लॉट को मैं रन करने दे देता हूँ जैसा मार्केट जितना मुझे दे दे। एक दिन से हम लोग और आगे बढ़ते हैं और आप देखो तेरह हज़ार की प्रॉफिट चलती हुई नज़र आ रही है। एक दिन से और आगे बढ़ते हैं पंद्रह हज़ार की प्रॉफिट यहाँ पे चलती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे हम लोग मिडिल में आ चुके हैं। मैं यहाँ पे बुक कर लिया था क्योंकि हम लोग मिडिल पे सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है और ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर आ चुका है। आपकी एक्सपायरी ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर को मान लीजिए इसके बाद तीन दिन में यह मार्केट इधर चला जाता है या गैप अप गैप डाउन हो जाता है तो ये मेरे को इतना प्रॉफिट नहीं देगा। तो इस वजह से मैंने पंद्रह हज़ार की प्रॉफिट बुक कर ली थी और ये थी पूरी स्ट्रैटेजी। वैसे तो ये स्ट्रैटेजी मैं अपना मेंटरशिप जो प्लान है उसमें मैं शेयर करना चाहता था, बट मैं सोचा दो महीने बाद वीडियोज़ कर रहा हूँ, आपको एक नई स्ट्रैटेजी देनी चाहिए। ये प्रीमियम स्ट्रैटेजी मैं आपको दे रहा हूँ और इसका लाभ उठाइए आप लोग। आप लोगों को बस एक काम करनी है कि जाकर खुद से बैक टेस्ट कीजिए पूरे दस महीने का कि कैसा आपने परफॉर्म किया हुआ है, जिसमें आपको कॉम्प्लिकेटेड लगे मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। दूसरी बात यह है कि अगर आप चाहते हो कि दस महीने की मैं मतलब बैक टेस्टिंग लेकर आऊँ पिछले दस महीने की इस ईयर की, तो आपको इसमें मुझे चाहिए टारगेट 500 लाइक्स की। वहाँ पे आप लाइक्स दो, कमेंट करो, शेयर करो, मुझे सपोर्ट करो, क्योंकि मैं दो महीने बाद बैक कर रहा हूँ और जैसा प्रॉमिस किया था कि हम जो बैक करेंगे ना वो एक अलग लेवल पे करेंगे। तो ये पहली स्ट्रेटजी आप सभी के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching.